दोस्तों अभी world championship की वो वाली मैच खेलने जा रहे हैं। भाई साहब अगर जीत गए तो आगे चले जाएंगे और अगर भाई साहब हार गए तो बाहर चले जाएंगे। करो या तो मरो भाई, ये वाली सिचुएशन है। बाकी देखते हैं क्या होता है। 50% बंदे ऐसे हैं जो बिना सब्सक्राइब किए वीडियो देख रहे हैं। भाई क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो यार। दोस्तों यहाँ पर हमारी मैच स्टार्ट हो चुकी है। सामने से आ चुका है फर्स्ट अटैक, ओमकार के बेस के ऊपर चल रहा है ये अटैक। भाई साहब रूट राइडर आर्मी के साथ किया जा रहा है अटैक। क्वीन को मल्टी इन्फर्नो वाले कंपार्टमेंट के अंदर ले जाना चाहते हैं। लॉग लॉन्चर का इस्तेमाल कर रहे हैं इस अटैक में। एक इन्वी टावर को ट्रिगर कर लिया लॉग लॉन्चर की मदद से, लेकिन दूसरा इन्वी टावर अभी भी खड़ा है। और भाई यहाँ पर ओवर ग्रोथ स्पेल भी है अभी। अरे भाई साहब ये तो साइड वाले कंपार्टमेंट को इन्होंने गायब कर दिया। भाई सिर्फ ओवर ग्रोथ को यहाँ पर यूज़ किया है आर्मी को अंदर ले जाने के लिए, कोर में ले जाने के लिए। देख रहे हो वार्डन की एबिलिटी काफ़ी लेट यहाँ पर यूज़ की है। भाई टाउन हॉल तो मिल गया और एक स्केलेटन स्पेल डाल दिया मोनोलिथ के ऊपर। क्वीन भी बची हुई है, रॉयल चैंपियन अभी तक डाली नहीं है। यहाँ पर एक रेज स्पेल डाल दिया, रॉयल चैंपियन को भी डाल दिया। दोस्तों ये तो अब मेरे को 3 स्टार लग रहा है भाई। पता नहीं जब अटैक स्टार्ट हुआ था जब थोड़ा थोड़ा ऐसा लग रहा था कि यार खतरे में अटैक, लेकिन भाई देखते ही देखते ये बेस तो 3 स्टार कर दिया इस बंदे ने। टाइम पता नहीं कितना बचेगा, टाइम का थोड़ा पंगा लग रहा है अभी। टाइम के ऊपर भी कहानी पहुंच जाती है, आपको पता ही है, जब दोनों साइड से 15 स्टार लग जाते हैं। दोनों टीम के लिए इम्पोर्टेंट मैच है ये वाली, सामने वाली टीम के लिए भी हमारे लिए भी। तो दोनों साइड से कोशिश रहने वाली है कि भाई जीतें, तो मैच काफ़ी खतरनाक हो सकता है भाई ये। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर 1 मिनट बचाते हुए ट्रिपल मारा इस बंदे ने। हमारी साइड से अगला अटैक आ चुका है, सुमित भाई कर रहे हैं पहला अटैक हमारी साइड से रूट राइडर आर्मी के साथ टाइम बचाने के लिए। चलो देखते हैं क्या रहता है। क्वीन को 12 पे डाला, एसबी को नीचे डाला, 20 से आ गई आर्मी। और गायब क्या करेंगे यहाँ पर वो देखना होगा। फिलहाल सामने वाली टीम ने ट्रिपल मारा है 1 मिनट बचाकर, तो 1 मिनट से ज़्यादा बचे बस, लीड में रहने वाले हैं। फिर तीसरी के अंदर भाई ड्रैगन भी रखा है, मतलब सामने वाली टीम को पहले से ही पता है कि हम ये आर्मी यूज़ करने वाले हैं। तो तीसरी जो है वो अकॉर्डिंग टू रूट राइडर भरी गई है, कोई दिक्कत नहीं है। देखते हैं फिलहाल यहाँ पर ड्रैगन मर चुका है, टीएच निकल चुका है, अटैक काफ़ी सही जा रहा है। 2 रेज और 2 फ्रिज बची हुई है यहाँ पर। भाई डैमेज आ रहा है बहुत ज़्यादा रोल चैंपियन की साइड।
फिलहाल देखते हैं क्या रहता है। क्वीन चल रही है, रोयल चैंपियन को बचा लिया है, यहाँ पर फ्रीज करा, नाइस। रेज स्पेल यूज़ की, अगेन फ्रीज यूज़ किया। क्या कहते हो दोस्तों, निकल गया? बिल्कुल तेज़ी में नज़र आ रहे हैं सुमित भाई यहाँ। ये भाई साहब 1 मिनट और 33 सेकंड्स बचा दिए, नाइस। फिलहाल स्कोर की बात करें 1 में 3। अगला अटैक ड्रागो के बेस के ऊपर आते हुए सामने से। ड्रागो ने रिंग बेस लगा के रखा है, डेंजर है वैसे ये बेस काफ़ी ज़्यादा, लेकिन आज देखते हैं आज क्या होता है इस बेस के ऊपर। भाई अगर एक अटैक भी फेल हो जाता है ना, उधर ही मैच हार जाते हैं, पता है, टाउन हॉल 16 के ऊपर। और टाउन हॉल 15 के ऊपर क्या सीन था, अगर एक ट्रिपल लग जाए ना तो उधर ही मैच जीत जाएंगे। उधर ट्रिपल मारना भाई साहब मुश्किल था, इधर ट्रिपल मारना आसान है भाई। चलो भाई अभी देखते हैं क्या रहता है। 6 o'clock पर SB को डाल के रखा है, वार्डन वॉक चल रही है। और अभी धीरे धीरे क्या हो रहा है कि मतलब धीरे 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 डिफेंसेस के लेवल आते जा रहे हैं ना, तो हो सकता है आने वाले टाइम में थोड़ा सा हमें बैलेंस नज़र आए गेम, है ना। रूट राइडर को नर्फ तो किया जा रहा है धीरे धीरे, लेकिन देखते हैं आगे क्या रहता है। फिलहाल यहाँ पर IG डाल दिया है। ये भाई साहब सुपर बॉलर के साथ बंदा अटैक कर रहा है, बहुत अच्छा लगा भाई देखकर, क्योंकि आजकल तो सुपर बॉलर दिखते ही नहीं है हमें गेम के अंदर, रूट राइडर ही दिखता है। आप लोग भी कमेंट करते रहते हो कि भाई रूट राइडर हर अटैक में नज़र आ रहा है हमें। चलो भाई फ़िलहाल यहाँ पर सीसी के 3 IG आ चुके हैं, रोल चैंपियन को डाल दिया है अगले वाले कंपार्टमेंट को क्लियर करने के लिए। आर्मी को बिल्कुल बीच में ले आना चाहते हैं टाउन हॉल वाले कंपार्टमेंट के अंदर। पूरा 6 o'clock जो है वो SB cover कर रहा है, और भाई 9 o'clock से अपना रोयल चैंपियन कवर कर रही है, और सेंटर में अपना आर्मी चल रही है। बहुत सही। क्या कहते हो दोस्तों, ये हो जाएगा ट्रिपल या फिर ख़तरे में? फ्रीज किया है मल्टी इन्फर्नो को, सुपर बॉलर्स बचे हुए हैं यहाँ पर, क्वीन की एबिलिटी यूज़ हो गई है, रॉयल चैंपियन चल रही है ऊपर से, एबिलिटी बचा के रखी है अभी उसकी। फ्रीज कर दिया अगेन से मल्टी को, और सीसी के अंदर सुपर मिनियंस लेकर रखे हैं बंदे ने। अभी यहाँ पर स्पेल्स बची हुई हैं। तो दोस्तों ये तो देखते ही देखते मेरे को ऐसा लग रहा है कि बेस ख़त्म हो जाएगा, तो बचा ही नहीं बेस के अंदर कुछ। और टाइम तो इतना है ही कि मुझे नहीं लगता टाइम फेल का कुछ भी यहाँ पर चांस बनेगा।
तो चलो भाई ये तो ट्रिपल है, लेकिन हाँ एक चीज़ है कि भाई टाइम जो है ना, टाइम से बहुत ज़्यादा पीछे हो जाएगी सामने वाली टीम इस अटैक के बाद। मतलब अब अगर हम एक एक मिनट बचा के भी ट्रिपल मारेंगे ना तो भी बहुत आगे रहने वाले। अगला अटैक करने के लिए ओमकार आ चुका है हमारी साइड से, दूसरा अटैक है ये। यहाँ पर ओमकार रूट राइडर आर्मी के साथ अटैक कर रहा है, सही है भाई। 12 o'clock पर ऐसे भी चल रहा है, नीचे क्वीन चल रही है, बीच से आ गई आर्मी। अटैक काफ़ी सही जा रहा है, वार्डन की एबिलिटी यूज़ कर ली, सीसी के अंदर सुपर ड्रैगन। भाई सामने वाली टीम को पूरा पता है कि भाई साहब हम लोग ये आर्मी यूज़ करने वाले हैं। भाई सीसी उन्होंने इतनी सही डाली है ना, मतलब इस आर्मी को दिक्कत देती है भाई ये वाली सीसी। अभी देखो क्वीन है ही नहीं सेंटर में, है ना। और यार ये वार्डन के ऊपर जो है ना इसने छपकली नहीं लगाई, ये गलत करा इसने, डिगी लगाया, इसको छपकली लगाना चाहिए था क्योंकि ड्रैगन पहले अटैक में ड्रैगन निकला था सीसी में से जब सुमित भाई ने अटैक किया था। और ये अटैक कुछ अजीब सा नज़र आ रहा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है इसमें। किंग इसका फंस गया ऊपर, अबे यार चलो क्वीन आ गई, लेकिन अबे इसकी माँ का ये क्वीन मर गई भाई साहब, ये तो हो गया लफड़ा यार। अभी तो टीएच रिकवर करने के लिए कुछ है ही नहीं इधर। शिट यार, ये तो 1 स्टार हो गया। चलो भाई कोई नहीं, 74% रहा, ये 75% आ जाएगा। क्या कहते हो 1 स्टार सामने वाली टीम करेगी? मुझे तो बिल्कुल भी उम्मीद नहीं है 1 स्टार होने वाला है अब सामने से। अगला अटैक मेरे बेस के ऊपर, 2 में 6 2 में 4, काफ़ी पीछे हो गए 1 स्टार की वजह से हम लोग। फिलहाल क्वीन को डाला है 12 o'clock के ऊपर, यहाँ पर वॉल ब्रेक कर दिया है। ये भाई क्वीन चार्ज रूट राइडर के साथ अटैक कर रहा है। यहाँ मैंने रेड बॉम्ब रखे हैं आगे बिल्डर हट के पास, है ना, पिछले वाले मैच के अंदर आप लोगों ने देखा ही था। तो देखते हैं उधर हीलर्स उधर जाएंगे नहीं जाएंगे वो देखना पड़ेगा। अभी यार ओमकार ने इधर 1 स्टार कर दिया तो वो एक थोड़ी सी दिक्कत हो गई, लेकिन उसने भी कौन सा जानबूझ के किया। अबे यार सारे रेड बम निकाल दिए इस बंदे ने यार पहले ही। अरे यार क्वीन भाई साहब एबिलिटी गवाते गवाते बच गई भाई। किंग को डाल दिया इस साइड भाई, टीएस तो मिल जाएगा इसको आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। वॉल ब्रेक आ गया यहाँ पर, मोनोलिथ को जमा दिया टाइमली, क्योंकि एबिलिटी अभी बचाना चाहता है बंदा, एबिलिटी गंवाना चाहता ही नहीं है भाई कोई इनकी।
तो अटैक तो काफ़ी सही सा चल रहा है ये। बाकी आगे देखते हैं। यहाँ पर स्केलेटन स्पेल डाल दिया। ओमकार का जो किंग था ना वो गलत चला गया, पता है। वो अगर उधर नहीं जाता ना, उधर फंसता नहीं जाके, तो शायद 1 स्टार नहीं आता। चलो अभी 2 स्टार भी आता तो फिर भी यार मतलब पीछे तो हो ही जाते हम। अब देखते हैं ये टीम क्या स्कोर करती है ना। बस बाकी के ट्रिपल लगने चाहिए अपनी साइड से, क्योंकि अब एक फेल हो गया, फेल की अब गुंजाइश है ही नहीं भाई इधर से। वार्डन की एबिलिटी बचा के रखी है बंदे ने अभी तक, देख रहे हो भाई। क्वीन को बचा के रखा है अभी तक, बहुत अच्छा क्वीन चार्ज किया इस बंदे ने इस बेस पर, क्योंकि यहाँ तक क्वीन बचाना बहुत मुश्किल है इस बेस के ऊपर, क्योंकि सिंगल इन्फर्नो के सामने से चार्ज किया बंदे ने। भाई आरसी के पास एबिलिटी है अभी, बेबी ड्रैगन को ऊपर डाल दिया है, लग तो रहा है ले गया भाई, टाइम कम लग रहा है बस। देखते हैं, बलून डाला है, रॉयल चैंपियन की एबिलिटी यूज़ कर दी। क्वीन, अब क्वीन क्या कर रही है बे? अबे यार वॉल तोड़ ली है, अबे अब स्कैटर को मार रही है ये। क्वीन को क्या हुआ था भाई? क्वीन तो भाई साहब कुछ अलग ही दिमाग लगा रही थी इधर यार। दोस्तों ये तो क्या कहते हो, ट्रिपल है या 99 होगा? नहीं यार 99 कैसा होगा यार, ये तो ट्रिपल है भाई। ये लो भाई साहब, ये रॉयल चैंपियन आ गई, ट्रिपल है, मुझे पता था ट्रिपल ही होगा। अगला अटैक करने के लिए तैयब भाई आ चुके हैं हमारी साइड से, रूट राइडर आर्मी लेकर, डबल एनवी टावर वाला ये बेस है। देखते हैं तैयब भाई क्या कर पाते हैं इस बेस के ऊपर। भाई साहब टेस्ला फार्म इधर ही रखा है बंदे ने। चलो भाई इधर भाई एसबी के साथ तो अच्छी वैल्यू निकालेंगे तैयब भाई, क्योंकि टेस्ला निकल गए इधर पहले ही। सीसी के अंदर क्या ड्रैगन है इस बार भी, देखते हैं ज़रा। हाँ ये देखो तैयब भाई ने वार्डन के ऊपर छपकली लगा के रखी है, ठीक है। उधर उसने छपकली नहीं लगा के रखी थी, डिगी लगा के रखा था, छपकली होनी चाहिए थी। सुपर ड्रैगन उधर बहुत डैमेज दे के गया पता है। अरे यार क्वीन की एबिलिटी बच गई तो ये भाई की, नाइस। इधर सीसी में ड्रैगन था ही नहीं, 3 आई जीते। डबल इन्वी टावर बेस है, बाकी देखते हैं क्या रहता है। गायब कर दिया है भाई टीएच को, और एक साइड कंपार्टमेंट यहाँ पर तैयब भाई ने गायब कर दिया। दूसरा इन्वी टावर भी एक्टिवेट हो गया भाई। टाउन हॉल तो बहुत मार रहा है यार इधर। चलो रॉयल चैंपियन आ गई है टीएच पर, मल्टी इसको मोनोलिथ को जमा दिया है, नाइस। किंग के पास एबिलिटी नहीं है, क्वीन के पास एबिलिटी है, रेज स्पेल बची हुई है, एक फ्रीज है।
क्वीन तो यार वॉल तोड़ रही है, अंदर आएगी। अरे यार बाहर चली गई। 2 HH यहाँ पर यूज़ कर लिए। क्या कहते हो यार, ट्रिपल है या फिर फेल है? लग तो रहा है निकल जाना चाहिए। आरसी के पास एबिलिटी है, क्वीन के पास एबिलिटी है। कम ऑन, रॉयल चैंपियन ने भाई साहब हॉक्स पैदा कर दिए यहाँ पर। यार ये कैनन बहुत मारेगी, ये कैनन निकलनी चाहिए। थोड़ा यार मुश्किल में लग रहा है। नहीं नहीं, क्वीन तो आ रही है ना अभी। किंग चलो डैमेज ले लेगा इधर, क्वीन कर देगी शायद। क्वीन भाई साहब मारना क्या कर रही है भाई। चलो भाई साहब हो गया ट्रिपल। अगला अटैक सामने से सुमित भाई के बेस के ऊपर आ चुका है। GR सुमन कर रहे हैं भाई अटैक। रूट राइडर आर्मी, एक हील स्पेल भी लेके रखा है बंदे ने। चलो भाई देखते हैं अभी क्या होता है। अर्ली गायब कर दिया भाई साहब, अर्ली गायब करा है बंदे ने। मतलब कि उधर आर्मी लेके नहीं जानी उसको, सीधा इधर से ईगल साइड में आर्मी लेके जानी है। ओके, तीसरी में 3 आई जी। स्केलेटन स्पेल डाला है बंदे ने यहाँ पर। भाई साहब हील स्पेल डाल दिया है। कुल मिलाकर अटैक काफ़ी सही चल रहा है भाई। वार्डन की एबिलिटी अभी तक बचा के रखी है। ऊपर से रॉयल चैंपियन को डाल दिया है। वार्डन की एबिलिटी यूज़ कर ली क्योंकि आर्मी जो है वो डिवाइड हो गई थी दो साइड में। चलो भाई साहब रेज स्पेल लगा दिया क्वीन के ऊपर। ऊपर से रॉयल चैंपियन आ रही है, नाइस। TH को कौन निकालेगा भाई, जल्दी से निकालो। ये लो भाई टोर्नाडो ने घुमा दिया इधर। TH तो चलो मिल गया जैसे भी करके। भाई साहब क्या कहते हो, ट्रिपल है क्या? लग तो रहा है भाई ट्रिपल है। क्वीन के पास एबिलिटी है, यूज हो गई। भाई साहब किंग संभाल रहा है पूरा डैमेज इधर से, देख रहे हो। सिंगल बचा हुआ है। क्या ये फेल है? क्या ये फेल है गाइस? रॉयल चैंपियन के पास एबिलिटी है, फ्रीज तो लगा दिया इधर ही। सिंगल बचा हुआ है यार, कुछ कह नहीं सकते यार अभी। फेल है या ट्रिपल है, लग तो रहा, अब लग रहा है पता नहीं क्यों फेल है। चलो अभी देखते हैं ज़रा। यार हॉक्स थे यार, यहाँ पर हॉक्स आ गए भाई साहब। आरसी बच गई तो ट्रिपल है, बच गई यार। सिंगल जो है वो निकल गया। अभी फेल हो जाता है ये शायद, अगर ऐसा होता सिंगल बच जाता, आरसी मर जाती। चलो भाई ट्रिपल हो गया। स्कोर की बात करें 4 में 12, 3 में 7। चलो भाई मेरी बारी आ चुकी है अटैक की, देखते हैं दोस्तों क्या रहता है। ये बेस है भाई मेरे सामने, मेरे को किंग घुसाना है TH compartment के अंदर। भाई साहब एक एक और डाल देते हैं।
चलो भाई किंग अंदर जाएगा, साइड से आएगी अपनी आर्मी, ये मेरा प्लान है। किंग कम ऑन, जल्दी जा भाई, जल्दी जा किंग, जा रहा है किंग। चलो भाई सही है। 9 o'clock पर मैं क्वीन को डालूंगा और स्कैटर से मैं अपनी आर्मी डालूंगा। चलो भाई साहब सही चल रहा है यहाँ पर। किंग TH को निकाले बस जल्दी से, बाकी तो सब ओके। SB 12 से और 12 o'clock से RC डाल देंगे। CC के अंदर IG है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, पॉइजन डाल देते हैं इधर। चलो भाई साहब यहाँ तक बहुत सही जा रहा है ये अटैक। अभी क्या कहते हो आप लोग, ट्रिपल लग रहा है या नहीं लग रहा? अभी पता चल जाएगा। मेरे को ट्रिपल ही लग रहा है, पता नहीं क्यों। RC के पास एबिलिटी है और क्वीन के पास एबिलिटी है। चलो भाई साहब अभी इधर रेज फ्रीज सब कुछ है, तो लगा देते हैं यार, क्या वेट कर रहे हैं हम लोग, जल्दी से ख़त्म करते हैं इसको। 1.5 मिनट बचा हुआ है मेरे पास, सारी एबिलिटी मैंने यूज़ कर दी। बाकी बेस तो ये ख़त्म है यार, कहाँ से बचेगा। चलो भाई ट्रिपल हो गया। काश यार वो 1 स्टार ना आया होता, अभी हम लीड में होते, क्योंकि यार हम लोग ना टाइम से काफ़ी आगे चल रहे हैं। चलो भाई 4 में 10, 4 में 12। लास्ट अटैक सामने से तैयब भाई के बेस के ऊपर आया है। नीतीश भाई साहब कर रहे हैं इधर अटैक, देख लेते हैं इस अटैक को भाई साहब। ड्रैगन आर्मी के साथ ही अटैक है। ओके बेबी ड्रैगन से फनल, और भाई साहब किधर से लेके जाएगा ड्रैगन्स को भाई? इधर से ईगल साइड में। हीरोज नहीं डाले यार अभी इस बंदे ने। स्वीपर को तोड़ दिया है। ओके बैटल ब्लिम को डाल दिया है। क्लोन लेके रखा है इधर, हाइड्रा क्लोन अटैक कर रहा है भाई ये तो। चलो भाई हीरोज को भी डाल दिया है इसने, मोनोलिथ इसको मिल जाएगा। नाइस, आर्मी इसकी अच्छी पुश कर रही है भाई बेस में, है ना। फ्रीज कर दिया इधर मल्टी को। किंग एंड क्वीन के पास एबिलिटी है, किंग की एबिलिटी इधर यूज़ कर दी है इन्होंने। ड्रैगन इनके डिवाइड हो चुके हैं भाई। 9 o'clock की साइड भी निकल गए। ईगल अभी तक बची हुई है, डाउन हुई नहीं है। बाकी भाई कैनन बहुत मार रही है भाई क्वीन को, एबिलिटी यूज़ करा दी क्वीन की।
क्या कहते हो दोस्तों, ट्रिपल है या फेल है? आरसी बची हुई है, आरसी अभी तक डाली नहीं है। मेरे को फेल लग रहा है ये अटैक। अभी बेस के अंदर बहुत डैमेज है, लगता तो नहीं है आरसी निकाल पाएगी इतना डैमेज, क्योंकि उधर किंग भी रखा हुआ है, समझे। आरसी, चलो आरसी तो मर जाएगी इधर, है ना, लेकिन हमारा किंग रखा है वो रॉयल चैंपियनशिप भिड़ेगा कहीं ना कहीं। और उधर डैमेज देख रहे हो, multi archer tower, warden platform. देखते हैं फिर भी भाई आरसी की एबिलिटी यूज़ हो तो पता चले। चलो भाई साहब शील्ड लेकर आया था ये बंदा, फेल हो गया भाई ये तो। भाई साहब ये अटैक 87% फेल हो गया। आज का लास्ट अटैक ड्रागो कर रहा है, अब देखते हैं ये फेल होता है या ट्रिपल होता है। फिलहाल तो 1 स्टार बहुत ज़्यादा छुप रहा है और सामने से जब से फेल आया तो बहुत ज़्यादा छुप रहा है। और अगर वो फेल भी नहीं आता, अगर हम 15 स्टार वैसे भी करते तो भी हम ही जीतते, क्योंकि हम टाइम से काफ़ी आगे चल रहे हैं, आप लोग जानते ही हो। रूट राइडर अटैक किए हमने ज़्यादातर। फिलहाल यहाँ पर जेप लावलून का अटैक है, गोलम को डाला है क्वीन के आगे, देखते हैं क्या कर पाती है इधर से क्वीन। सीसी के अंदर से 3 आई जी, जंप स्पेल का भी यूज़ किया है यहाँ पर ड्रागो ने। किंग को डाल दिया है, पॉइजन डाल दिया है सीसी के ऊपर, नाइस। स्केलेटन स्पेल डाल दिया है मोनोलिथ के ऊपर, फ्रीज कर दिया इधर। पॉइजन टावर ने पॉइजन फेंक दिया भाई स्केलेटन स्पेल के ऊपर, नाइस। चलो भाई अभी यहाँ पर वैल्यू तो मिलेगी इसको हीरोज़ के साथ, और पाथिंग बहुत अच्छी बनेगी भाई साहब हीरो सुई के बाद लावल उनके लिए। बस फ्रीज स्पेल एक ही है इस अटैक में, ये ध्यान रखना, क्योंकि जंप स्पेल डाल दिया ना इधर तो 2 स्पेल उधर ही कम हो गए। फिलहाल यहाँ से लावलून आ गया है, फ्रीज कर दिया है सिंगल को, क्वीन की एबिलिटी यूज़ हो गई है। क्वीन यहाँ पे शायद टाउन हॉल को टेक डाउन कर दे, रीचेबल है यहाँ से टीएच। चलो भाई टीएच टारगेट कर दिया क्वीन ने, नाइस। और यहाँ पर टीएच जो है वो डाउन भी हो गया है, नाइस। स्लैमर आ गया ऊपर से, बलून्स चल रहे हैं यहाँ पर दर्जन और किलो के हिसाब से। रॉयल चैंपियन भी चल रही है भाई साथ में, और मैच खेल रहे हैं हम रात में। फिलहाल सीसी के अंदर क्या लेके आया है ये वो देखना होगा। यहाँ पर हॉक्स आ गए, और दोस्तों ये बेस तो ख़त्म हो गया भाई साहब। मतलब अभी ऐसा 25% बेस और होता वो भी ख़त्म हो जाता है, इतनी आर्मी बची हुई है। तो हमारी साइड से स्कोर जो है वो कितना हो जाएगा, वो उतना हो जाएगा जितना आप सोच रहे हो। फिलहाल चलते हैं स्कोर देख लेते हैं। तो भाई साहब 13 और 14, एक स्टार की वजह से हार गए हम लोग ये वाली मैच। दोस्तों यहाँ पर अगर ओमकार का 1 स्टार ना होता तो ये वाली मैच हम लोग जीत जाते। आप लोग यही सोच रहे हो, मेरे को पता है। लेकिन ओमकार ने पूरे टीम के अंदर भाई साहब world championship के अंदर सबसे ज्यादा 3 स्टार अटैक किए हैं। तो हो सकता है आज बंदे का दिन ना हो। देखो यार जानबूझ के तो कोई 1 स्टार नहीं करता है। बाकी पूरे टीम के अंदर सबसे छोटा बंदा यही है। और भाई इस लेवल पर ओमकार पहले नहीं खेला है तो यार फर्स्ट टाइम खेल रहा है, तो कहीं ना कहीं बंदा जब फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम खेलता है तो यार थोड़ा थोड़ा देखो यार पैनिक तो करता है। बाकी सारे बंदे टीम के अंदर ओल्ड है, आप लोग जानते ही हो। और ये वैसे भी मंथली क्वालिफायर है, अभी नेक्स्ट मंथ दोबारा से होने वाला है। ऐसे ही क्वालिफायर अभी और भी होने वाले हैं, ऐसे ही क्वालिफायर अभी और भी होने वाले हैं गोल्डन टिकट के लिए। तो आप लोग इसको फाइनल मत समझना कि यार world championship से हम लोग बाहर हो गए, अभी और भी चांसेस हैं हमारे पास। तो देखते हैं यार, कोशिश करेंगे। बाकी आप लोग सपोर्ट बनाए रखना। मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए tata bye bye, see you and love.